नमस्कार, स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। आशा है आप लोग तैयारी कर रहे होंगे और अब अपनी जो छियासठवीं मेंस का एग्ज़ाम है उसका लास्ट टच दे रहे होंगे अपनी तैयारी को। तो ये मॉडल आंसर की सीरीज़ जो Hindi sahitya ऑप्शनल वालों के लिए है वो इसे ज़रूर देखें, जुड़े रहें इसके साथ और वीडियो शेयर भी करते रहें ताकि और लोग भी इसे देख पाएँ, अधिक से अधिक लोगों को लाभ मिल सके। चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इसके साथ साथ हम बिहार स्पेशल भी पढ़ा रहे हैं, तो सुबह आठ बजे उसका वीडियो आएगा, आप लोग उसे भी देखिएगा और जो भी सुझाव हो कमेंट्स भी करिएगा। तो आइए आज हम बात करते हैं कामायनी के महाकाव्यत्व पर। महाकवि जयशंकर प्रसाद की कालजयी रचना कामायनी का प्रकाशन 1936 में हुआ। यह प्रसाद जी की प्रौढ़तम कृति है। इसकी कथावस्तु संपूर्ण विश्व द्वारा समर्थित है, पौराणिक तथा धार्मिक आख्यानों से संबद्ध है। प्रसाद ने विविध ग्रंथों में बिखरे हुए कथा सूत्र को बड़ी कुशलता से संयोजित किया है। कामायनी की कथा महाकाव्य की मांग के अनुसार प्रख्यात ही नहीं बल्कि विश्व विस्तृत है। महादेवी जी के अनुसार प्रसाद जी की कामायनी महाकाव्यों के इतिहास में एक नया अध्याय जोड़ती है, क्योंकि वह ऐसा महाकाव्य है जो ऐतिहासिक धरातल पर प्रतिष्ठित है और सांकेतिक अर्थ में मानव विकास का रूपक भी कहा जा सकता है। इस महाकाव्य का नामकरण इसकी नायिका के आधार पर किया गया है। श्रद्धा को काम गोत्रजा होने के कारण कामायनी कहा गया है। इस नामकरण के पीछे नारी की सामाजिक और आध्यात्मिक महत्ता की स्वीकृति है, जो नवजागरण के प्रभाव से उत्पन्न हुई थी। कामायनी में घटनाओं का प्राचीन महाकाव्यों जैसा ना तो विस्तार है और न चरित्रों का विशद विवेचन। इसमें मानव की आंतरिक भावनाओं का द्वंद्वात्मक विस्तार है, इसलिए इसे भावात्मक महाकाव्य की कोटि कोटि में रखा जाता है। प्रसाद के संकेतों के आधार पर विद्वानों ने कामायनी के को रूपक महाकाव्य के रूप में विवेचित और विश्लेषित करने का प्रयत्न शुरू कर दिया है। कामायनी का पहला सर्ग है चिंता। यह भाव मनुष्य का ऐसा मूल भाव है जो अन्य प्राणियों में नहीं है। इसके बाद आशा का संचार होता है, जिस इसमें विकास की प्रेरणा तो मिलती है, किंतु विकास का असली आधार श्रद्धा ही है।
श्रद्धा से जीवन के असली उद्देश्य का मर्म खुलता है। अंत में श्रद्धा के सहारे अखंड आनंद को प्राप्त करता है। कामायनी में क्रिया, बुद्धि तथा भाव का अद्भुत सामंजस्य दिखाया गया है। विद्वानों में कामायनी के रूपकत्व को लेकर मतभेद है। नामवर सिंह कामायनी के रूपक प्राचीन है। नामवर सिंह ने कहा है कि कामायनी के रूपक प्राचीन है तथा अनेक भाव शाश्वत हैं और समस्याएं आधुनिक हैं। आधुनिकता के प्रभाव से भी अपने आप को सर्वदा मुक्त न कर सके। शुक्ल जी ने कहा है कि कामायनी में रूपकों का निर्वाह रहस्यवाद की प्रकृति के कारण नहीं हो पाया है। नंद दुलारे वाजपेयी जी कहते हैं, मानस मन का ऐसा विश्लेषण और काव्य निरूपण हिंदी में शताब्दियों बाद हुआ है। आज का मानव जीवन अनेक जटिलताओं और विषमताओं से त्रस्त है। प्रसाद ने जीवन की विषमताओं और विरोधों की समरसता के द्वारा समन्वित करने का संदेश दिया है। समरथ ये जड़ चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक बिलसती आनंद अखंड घना था। प्रसाद ने बड़ी कुशलता से विज्ञान के उस सिद्धांत को जिसमें यह प्रतिपादित किया गया है कि सर्वोत्तम का अस्तित्व ही प्रकृति में रहता है, जो डार्विनवाद की बात थी, यथा यह नीड़ धरोहर कृतियों का यह विश्व रंग स्थल है, है परंपरा लग रही यहाँ ठहरा जिसमें जितना बल है। प्रसाद के जीवन दर्शन में नियतिवाद का उल्लेखनीय स्थान है, जैसे प्रलय आदि का वर्णन। यह घटना प्रधान या चरित्र प्रधान काव्य नहीं है। अनेक चरित्रों में प्रतीकात्मकता के तत्व पाए जाते हैं। श्रद्धा प्रसाद की आदर्श सृष्टि है। उसे अपने प्रेम पर गहन आस्था है, इसलिए मनु के चले जाने पर वह कहती है, मैं अपने मन को खोजन चली, सरता अरु सरता मरु नग या कुंज गली। कामायनी अधिकांश कथा कामायनी में अधिकांश कथा प्रकृति के क्षेत्र में घटती होती है। अधिकांश पात्रों का जीवन प्रकृति के गोद में विकसित होता है। कामायनी के रचना शिल्प में भी छायावादी शिल्प का प्रतिनिधित्व दिखता है। उसकी प्रगीतात्मक शैली भावात्मक दृश्यों तथा भाव द्वंद्वों की सफलता से व्यंजित करती है। कामायनी में एक से एक सुंदर के इंद्रिय बिंब की योजना है, यथा उधर गरजती सिंधु लहरियां कुटिल काल के जालों सी, चली आ रही फेन उगलती फन फैलाती ब्यालों सी। प्रसाद ने आधुनिक संवेदना को पूरी तरह से कामायनी में आबद्ध करते हुए समरसता के द्वारा जीवन के सुखमय भविष्य तथा आनंद के प्रति आनंद प्राप्ति के सुझाव के साथ कामायनी की आनंदमय परिणति की है। प्रसाद ने स्वयं लिखा है, यह आख्यान इतना प्राचीन है कि इतिहास में रूपक का भी अद्भुत मिश्रण हो गया है। इसलिए मनु, श्रद्धा, इड़ा इत्यादि अपना ऐतिहासिक अस्तित्व रखते हुए सांकेतिक अर्थ की अभिव्यक्ति करें तो मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। ये कामायनी का महाकाव्यत्व था, आपने देखा। आप इसे पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहें स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आप देख लीजिएगा। धन्यवाद।